Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का लास्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 13, जिसमें हम पढ़ेंगे biologicals के बारे में। biologicals क्या होते हैं देखेंगे। बायोलॉजिकल है ना, बायो मतलब क्या होता है? लिविंग थिंग्स, ठीक है। तो biologicals लिविंग थिंग्स की चीजों को जब हम लोग किसी डिजीज को ठीक करने के लिए या इस्तेमाल करते हैं तो उस मेडिसिन को हम लोग क्या बोल देते हैं? बायोलॉजिकल बोल देते हैं। तो अपने कोर्स में biologicals जो कि बहुत बड़ा टॉपिक है, उसमें से अपने सिलेबस में क्या पढ़ने के लिए उसकी डेफिनेशन है, टाइप है, इंडिकेशन है और indication of biological with example कि किन किन जगहों पर ये यूज होते हैं, उसका एग्जांपल देने हमको। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं इसको हम लोग। तो डेफिनेशन की बात करें अगर हम लोग तो क्या कह रहा है, अ सब्सटेंस है ना, एक substance that is made from living organism, जो कि that is जो कि बना हुआ है लिविंग ऑर्गेनिज्म से, है ना, लिविंग ऑर्गेनिज्म है ना। हम लोग कुछ प्रोटीन इस्तेमाल करते हैं, कुछ बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, बायोटेक्नोलॉजी सब लोगों ने सुन रखा होगा, ओके। तो कह रहा है एक सब्सटेंस जो कि बना हुआ है लिविंग ऑर्गेनिज्म से, कोई सिंथेटिक केमिकल नहीं है, लिविंग ऑर्गेनिज्म से बना हुआ है या उसके प्रोडक्ट से बना हुआ है, या लिविंग थिंग्स के अंदर से हमने कोई प्रोटीन निकाल लिया है, कोई, ठीक है, लिविंग थिंग के अंदर से निकाला है, एंड is used, और उसको हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं प्रिवेंशन, रोकथाम करने के लिए, डायग्नोज, जांचने के लिए, और treatment of cancer and other disease, cancer या किसी अदर डिजीज को हम लोग ट्रीट करने के लिए जब उसका इस्तेमाल करेंगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बायोलॉजिकल। सिंपल, क्या ध्यान रखना है, लिविंग ऑर्गेनिज्म से जब हम लोग कोई चीज एक तरह का समझ लो दवाई बना रहे हैं, लेकिन वो दवाई में केमिकल ना होकर के साथ साथ खुद लिविंग ऑर्गेनिज्म उसके अंदर इस्तेमाल हो रहा है, या लिविंग ऑर्गेनिज्म का कोई प्रोडक्ट जो बनाता है, ठीक है। सिंपल सा डेफिनेशन याद रहेगी आप, ओके। अब क्या कह रहा है, बायोलॉजिकल ड्रग्स। अब बायोलॉजिकल ड्रग बोलूंगा तो समझ जाना लिविंग थिंग्स को हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे बैक्टीरिया, वायरस, किसी भी चीज को हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं डिजीज ठीक करने के लिए। तो कह रहा है बायोलॉजिकल ड्रग्स इंक्लूड, इसके अंदर कौन कौन हो सकता है, एंटीबॉडीज, यानी कि जो हमारी बॉडी की, हमारी जो इम्यून सिस्टम में कौन पाए जाते हैं, एंटीबॉडीज, उसका इस्तेमाल करें हम किसी और के ऑर्गेनिज्म की एंटीबॉडी निकाल के तुम्हारी बॉडी में डाल दी जाए और कोई डिजीज ठीक हो जाए। तो यहां पर क्या किया हमने, किसी केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया, लिविंग थिंग्स या उसके अंदर का प्रोडक्ट एंटीबॉडी को निकाल करके तुम्हारे अंदर डाल दिया। इंटरल्यूकिन्स, ठीक है, एंड वैक्सीन्स, वैक्सीन्स भी क्या है, हम लोग लिविंग थिंग्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो biologicals के अंदर आ जाते हैं। Also called biologic agent and biological agent, है ना, इनको हम लोग बायोलॉजिकल एजेंट या बायोलॉजिक्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं, बायोलॉजिक एजेंट या बायोलॉजिकल एजेंट, ठीक है।
कौन कौन सी ड्रग्स इसके अंदर आ जाती हैं, एंटीबॉडीज, इंटरल्यूकिन, वैक्सीन, ये तमाम चीजें इसके अंदर काउंट की जाती हैं, ठीक है, इनको एजेंट भी कहा जाता है। अब biological therapeutics also referred to as biologicals are those class of medicine which are grown and then purified from large scale cell culture. देखो बात वही है, लेकिन ये टर्म यहां पर आया है सेल कल्चर, इसलिए मैंने यहां पर इस लाइन को डाला है। सेल कल्चर मतलब क्या करते हैं, हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो करवाते हैं और उसके अंदर से फिर केमिकल को एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो सिंपल सी बात है, तो कह रहा है बायोलॉजिकल थेरेपेटिक्स आल्सो रेफर्ड, इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ये वो क्लास है मेडिसिन की जहां पर हम लोग ग्रो करवाते हैं और प्यूरिफाई कराते हैं बड़े स्केल पे, बहुत बड़े लेवल पर। Cell culture, cell culture, tissue culture जो होता है, बैक्टीरिया को ग्रो करवाते हैं, उसके अंदर से हम लोग क्या निकालते हैं, कुछ केमिकल वगैरह निकलवा लेंगे ऑफ बैक्टीरिया और ईस्ट और प्लांट और एनिमल सेल, या किसी एनिमल सेल्स, हमारी बॉडी का किसी एनिमल सेल्स को हम लोग किसी ग्रो करवा रहे हैं टिश्यू कल्चर में और उसके अंदर से कोई केमिकल को निकाल रहे हैं, तो ये चीज भी इसके अंदर काउंट होती है। क्लियर है, सिंपल सी बात है। टाइप्स की बात करें तो क्वेश्चन आएगा टाइप, टाइप में क्या है, biologicals are diverse group of medicine which include, कौन कौन आया था इसके अंदर, इसको तुम ऐसे लाइन में भी कर सकते हो, vaccines, growth factors, immune modulator जो हमारी इम्यून सिस्टम को मॉड्यूलेट करते हैं, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज ले सकते हैं, as well as product derived from human blood and plasma, या हम लोग ह्यूमन ब्लड से, ना, अभी देखा था तुम लोगों ने, हम लोग ह्यूमन ब्लड से कोई चीज, जैसे कि कोरोना वगैरह हुआ था तो सीरम वगैरह को अलग किया जाता था, सीरम को चढ़ाया जाता था, तो ह्यूमन ब्लड या प्लाज्मा को हम एक्सट्रैक्ट करके उसका इस्तेमाल कर रहे हैं कोई बीमारी ठीक करने के लिए, तो वो सब चीजें इसके अंदर काउंट होती हैं। Now what distinguishes biological from other medicine, ठीक है ना, बायोलॉजिकल को दूसरी मेडिसिन से क्या चीज अलग करती है, is that कि these are generally proteins purified from living culture. Mark करेंगे इस वर्ड को। biologicals क्या होते हैं, जनरली प्रोटीन्स होते हैं जो प्यूरिफाई किए जाते हैं, हम प्यूरिफाई करते हैं लिविंग कल्चर से, जिंदा चीजों में से, कल्चर सिस्टम और फ्रॉम ब्लड या खून से, whereas other medicine are considered as small molecule. जो आमतौर पर मेडिसिन होती हैं वो क्या होती हैं, स्मॉल मॉलिक्यूल्स होती हैं, एटम्स मॉलिक्यूल्स, समझते हो ना, and are either made synthetically और प्यूरिफाइड फ्रॉम प्लांट्स। या तो इनको हम सिंथेटिकली बनाते हैं या प्लांट्स को, प्लांट के अंदर से उस केमिकल को हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं। बात समझ में आई? ओके, यहाँ पे हम केमिकल एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, ना कि कोई प्रोटीन एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। अब तुम्हारे पास बहुत साधारण सा एक क्वेश्चन आ सकता है, इस चैप्टर से ये क्वेश्चन भी बनता है, what is a biological product. एक बायोलॉजिकल प्रोडक्ट क्या होता है, बायोलॉजिकल क्या हो गया, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट क्या होता है। तो biological product include a wide range of product. इसके अंदर कौन कौन से प्रोडक्ट आ जाते हैं, vaccines, blood, एंड ब्लड कंपोनेंट हो सकते हैं, एलर्जेनिक्स हो सकते हैं, सोमेटिक सेल्स, सोमेटिक सेल्स कौन से होते हैं? एलर्जेनिक्स है ना, जो एलर्जी, आ, एक तरह से हम कह सकते हैं जो एलर्जेनिक्स, जो एलर्जी कॉज करते हैं। सोमेटिक सेल्स जो हमारे दो टाइप के सेल्स होते हैं, एक <coughs> रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं, एक सोमेटिक सेल्स होते हैं। ये हमारे हाथों में जो पाए जाते हैं इधर उधर, वो सोमेटिक सेल्स होते हैं। Gene therapy, tissue and recombinant therapeutic protein, कोई प्रोटीन को बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से हमने रिकॉम्बिनेंट कर लिया है, तोड़ मरोड़ के कुछ नया बना लिया है, ठीक है। तो ये सब किसके अंदर आते हैं? बायोलॉजिकल प्रोडक्ट। बेटा ये अपने आप में काफी बड़े बड़े टर्म्स है, टिश्यू समझ में आता होगा तुमको। रिकॉम्बिनेंट थेरेपेटिक प्रोटीन, जैसे कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए होता है ना, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बायोटेक्नोलॉजी में हम लोगों ने पढ़ा था क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है। मैंने नहीं पढ़ाया था तुम लोगों को क्लास ट्वेल्थ, तुमने जहां कहीं से ही पढ़ रखी है वहां पे तुम लोगों ने रिकॉम्बिनेंट वर्ड पढ़ा होगा, है ना। दो चीजों को जोड़ दिया जाता है, तो दो प्रोटीन को जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। Biologics can be composed of sugar, इसके अंदर क्या क्या हो सकता है? शुगर हो सकती है, प्रोटीन हो सकती है, न्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए आरएनए हो सकता है, और complex combination of these substance, या इन सब का एक कॉम्बिनेशन हो सकता है, और मे बी लिविंग एंटिटी, या कोई खुद जीवित चीज हो सकती है। लिविंग एंटिटी, एंटिटी मतलब कोई चीज, सच एज सेल, कोई पूरा सेल हो गया, सेल जिंदा होता है, एंड टिश्यूज, या पूरा पूरा हम टिश्यू ले सकते हैं यहां पर, डिपेंड करेगा। Biologics are isolated from variety of natural sources. देखो बायोलॉजिक्स हम कहां से डिराइव करते हैं? नेचुरल सोर्सेज डिराइव करते हैं, जैसे कि ह्यूमन से, एनिमल से और माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, and may be produced by biotechnology, और हम लोग इसको बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से बनाते हैं, ठीक है। And other cutting edge technology, cutting edge technology मतलब बायोटेक्नोलॉजी के साथ साथ कुछ और एडवांस टेक्नोलॉजी है जिसकी हेल्प से हम, भाई क्योंकि ये बहुत माइक्रोस्कोपिक लेवल पे चीजें बनानी है तो हमें एडवांस लेवल की टेक्नोलॉजी चाहिए होगी। Gene based and cellular biologics for example, कह रहा है जो जीन बेस्ड और सेलुलर बायोलॉजिक्स हैं for example often are at forefront of biomedical research, हमारे सबसे टारगेट पर फोर फ्रंट है, मतलब हम लोग आजकल सबसे ज्यादा टारगेट क्या कर रहे हैं? जीन बेस्ड या सेलुलर बायोलॉजिक्स। जीन बेस्ड क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जीन्स, जीन थेरेपी सुना होगा क्लास ट्वेल्थ में था, हमारी बॉडी में हम लोग जीन्स को इंट्रोड्यूस करते हैं और जो अच्छा जीन्स हमारी बॉडी में गया है वो अच्छे वाले प्रोटीन बनाता है, जिससे कि खराब जीन की वजह से जो प्रोटीन नहीं बन रहे थे या खराब प्रोटीन बन रहे थे वो प्रोटीन बनना बंद हो जाते हैं, और जिसकी वजह से जो जेनेटिक बीमारी होती है वो ठीक हो जाती है। एक थोड़ा सा उदाहरण दिया मैंने, ठीक है ना। तो इसीलिए कह रहा है forefront of biomedical research. हमारे आजकल ये पॉइंट वैसे यहाँ लिखने का मतलब का नहीं है तुम्हारा, जस्ट फॉर नॉलेज है कि आजकल के रिसर्च में हम लोग जीन बेस्ड और सेलुलर बायोलॉजी पे बहुत ज्यादा टारगेट कर रहे हैं, and may be use to treat variety of medical conditions for which no other treatments are available. और इसी के आधार पर जो हम लोगों ने बायोलॉजिक्स तैयार किए हैं उसको हम यूज कर रहे हैं बहुत सारे कंडीशन को ठीक करने के लिए, ठीक है ना। तो इस लाइन को चाहो तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काट सकते हो, ठीक है, जस्ट फॉर नॉलेज के लिए वर्ड था ये। Now How do biological product differ from conventional drug. अब कोई तुमसे पूछ लेगा बताओ बायोलॉजिक और एक मान लो वाइवा हो रहा है तुम्हारा, टीचर पूछ लेगा बताओ बायोलॉजिक जो ये भी एक तरह का ड्रग है, बायोलॉजिक ऑफकोर्स ड्रग है, मेडिसिन है, और एक कन्वेंशनल, कन्वेंशनल मतलब जो टैबलेट सिरप वगैरह हम खाते हैं, इन दोनों में अंतर क्या है, ठीक है। तो in contrast to most drug, अगर हम कंपेयर करें ज्यादातर ड्रग्स को डेट आर केमिकली सिंथेसाइज्ड, ज्यादातर दवाइयां क्या है, केमिकली सिंथेसाइज्ड होती हैं, and their structure is known, उनका स्ट्रक्चर ही पता होता है। Most biologics are complex mixture that are not easily identified. अब बायोलॉजी के केस में क्या है, ये कॉम्प्लेक्स मिक्सचर होता है क्योंकि पूरा पूरा लिविंग ऑर्गेनिज्म हो सकता है, कोई बड़ी सी प्रोटीन हो सकती है, ठीक है, इसको जनरली आइडेंटिफाइड या कैरेक्टराइज नहीं कर पाते हम लोग। Okay, biological product including those manufactured by biotechnology, biologics को हम लोग किससे बनाते हैं, बायोटेक्नोलॉजी से। Tend to be heat sensitive, और ये साथ साथ में tend to be heat sensitive, जो biologicals होते हैं क्योंकि सेल्स होते हैं जनरली लिविंग थिंग्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, हीट कर दोगे तो खराब हो जाएगा, तो इसीलिए ये कैसे हैं, हीट सेंसिटिव होते हैं। And susceptible to microbial contamination, और इनके ऊपर माइक्रोब्स अटैक भी कर सकते हैं, ठीक है, माइक्रोब्स के द्वारा ये कंटेमिनेट भी हो सकते हैं। देयरफॉर इट इज नेसेसरी, इसीलिए जरूरी है to use aseptic principle from initial manufacturing step. शुरुआत से ही हमें एसेप्टिक कंडीशन रखनी पड़ती है ना। फर्स्ट ईयर में तो उन्होंने देखा होगा जब टैबलेट या कैप्सूल बनाते हैं तो कई प-, जगह ऐसी होती है जहां पे एसेप्टिक कंडीशन की हमें जरूरत नहीं पड़ती है हर बारी, ठीक है। Which is also contrast to most conventional drug, जो ज्यादातर कन्वेंशनल ड्रग बनाई जाती हैं उनमें जनरली एसेप्टिक कंडीशन की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन यहाँ पड़ती है। तो दो तीन चीजें हैं, ये कॉम्प्लेक्स मिक्सचर है, ये बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से बनाया जाता है, ये हीट सेंसिटिव होता है, ससेप्टिबल होता है माइक्रोबियल कंटेमिनेशन से। ये तीन चार पॉइंट निकाल करके अलग से इसको लिख सकते हो, ठीक है। मैंने एक पैरा में दे दिया। मैं हमेशा कहता हूँ चीजों को पॉइंट्स में लिखो। जैसे मान लो ये पैरा पढ़ा तुमने, यहाँ से तुमको तीन चार पॉइंट निकल के आ गए, तो इस तरह से एक दो तीन पॉइंट्स में बना के लिखना है। क्लियर है? चले आगे। ओके, डेफिनेशन हो गया, डेफिनेशन हो गया, टाइप्स हो गया अपने पास, ठीक है। अब जो स्टार्ट होता है indications of biological with example, very important. कोई दो या दो, मैं बोलूंगा तीन याद कर लेना पक्का, तीन पक्का याद करोगे। मेन एक नाम जो है पांच मैंने यहां बता रखे हैं, पांचों के पांचों नाम याद कर लोगे, तीन पक्के से एक्सप्लेन करने के लिए याद रखोगे। अब देखो <clears throat> ये क्या है, ये अपना ब्रांड नेम है। और इंसुलिन, आ, ग्लैर्जिन क्या होता है, ये इंसुलिन ग्लैर्जिन लैंटस अपना ब्रांड नेम के नाम से फेमस है। ये, ये जो लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन, ये है क्या, इंसुलिन ही है, ये क्या है? इंसुलिन ही है, यानी कि ये बायोलॉजिकल है, एक साथ खुद इंसुलिन है ये अपने आप में, that helps maintain control of your blood sugar. ये हेल्प करता है आपके ब्लड शुगर को कंटेन, अ, नॉर्मल रखने के लिए थ्रू आउट द डे, पूरे दिन, depending on your diabetes type and severity. ठीक है, तुम्हारी डायबिटीज की टाइप और सीवियरिटी कैसी है, you might use insulin, insulin glargine alone और together with meal time insulin. ठीक है ना, या तो हम तुम इसको अकेले ले सकते हो और बहुत ज्यादा सीवियर है तो जो नॉर्मल इंसुलिन रहते हो उसके साथ में इसको ले सकते हो। ठीक है, it is typically injected under the skin once daily. Skin के अंदर, नॉर्मल वाली क्या होती है, इस तरीके से छोटी सी उसकी सुई होती है, लगा ली जाती है, इसको स्किन के अंदर लगाया जाता है। But some people might need to inject it twice daily, कुछ लोगों को दिन में दो बार भी लगानी होती है। अब समझते हैं बायोलॉजिकल कैसे है ये। Lantus is produce by recombinant DNA technology, recombinant DNA technology utilising a non pathogenic laboratory strain of E coli. देखो बैक्टीरिया से बनाया जा रहा है ये E coli, this is a bacteria, K twelve नाम दिया गया है इसका, एज द प्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म। तो ये इंसुलिन किससे कलेक्ट किया जा रहा है? बैक्टीरिया के अंदर डीएनए सॉरी बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से बनाया जा रहा है। क्लियर हो गया? ये कोई केमिकल नहीं है, ये कोई सिंथेटिक वो नहीं है कि हमने निकाल लिया और किसी को दे दिया। ये हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर से डीएनए की टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए बना रहे हैं। कहां से निकलता है ये इंसुलिन? ई कोलाई बैक्टीरिया से। क्लियर है? नाउ ह्यूमिरा या एडालिम्यूमैब, ये क्या चीज है? ह्यूमिरा जो ब्रांड नेम है is a type of medication known as monoclonal antibody. तो हम कह सकते हैं ये क्या है? एंटीबॉडी है। ठीक है, monoclonal antibodies are artificial proteins. ये कैसी होती हैं? आर्टिफिशियल प्रोटीन्स हैं, मार्क करेंगे। ठीक है, अच्छा अपने पास हेडिंग क्या है कि हमको लिखना क्या है, इंडिकेशन कहां पे इस्तेमाल हो रहा है, कौन सा इस्तेमाल हो रहा है। तो हमारे पास यहाँ ब्रांड नेम आ गया या इंसुलिन ग्लार्जिन आ गया, कहां इस्तेमाल हो रहा है, डायबिटीज में इस्तेमाल हो रहा है, सोर्स क्या है, सोर्स भी लिख सकते हो। तीनों चीज लिख दोगे, बेस्ट हो गया तुम्हारा आंसर ये। ठीक है, इंडिकेशन मतलब कहां इस्तेमाल हो रहा है। तो हम लांटस जो हमारा ब्रांड नेम है जिसके अंदर इंसुलिन ग्लार्जिन जो कि एक बायोलॉजिकल है वो डायबिटीज के लिए इस्तेमाल होता है, जिसको कि हम लोग, अ, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से ई कोलाई से बनाते हैं। शॉर्ट कर लेना इसको। नाउ आ, ये हो गया। ठीक है, ये कहा क्या हमारे पास आर्टिफ-, अ, okay, artificial protein use to target specific element in your body. ठीक है ना, ये आर्टिफिशियल प्रोटीन होती हैं जिसको हम यूज करते हैं हमारी बॉडी में अब खास टारगेट को जाकर के क्या करें, हिट करें। टारगेट मतलब ये नहीं कहीं पे हिट करना है, मतलब किसी खास बीमारी को ठीक करने के लिए। आओ इसके बारे में और जानते हैं। ह्यूमिरा या adalimumab is an injectable medication used for treating many different auto immune conditions. Mark करेंगे बेटा, ऑटो इम्यून कंडीशन।
है ना, रूमेटाइड आर्थराइटिस याद आ गया। ऑटोइम्यून कंडीशन को ठीक करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, including rheumatoid arthritis, Crohn's disease, ulcerative colitis and plaque psoriasis. तो हम लोग ह्यूमेरी, ह्यूमीरा का जो मोन, जो कि क्या है एक्चुअल में मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, एक्चुअल में क्या है ये प्रोटीन्स हैं, एक्चुअल में क्या है ये प्रोटीन्स हैं। किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है? जो बीमारियाँ ऑटो इम्यून कंडीशन से क्रिएट होती हैं। कौन कौन सी बीमारियाँ हैं? Rheumatoid arthritis, Crohn's disease, ulcerative colitis और plaque psoriasis. It is usually given every other week, हर हफ्ते में एक बार, ठीक है। And it can be used alone, इसको अकेले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, केवल यही देंगे, या टेकन विद मीथोट्रीजेट और अदर नॉन बायोलॉजिकल मेडिकेशंस, या हम इसको दूसरी जो नॉन बायोलॉजिकल मेडिकेशन अपने टैबलेट वगैरह है, कैप्सूल वगैरह है, उसके साथ भी इसको दे सकते हैं। अब थोड़ा सा इसके बारे में और जाने। विद रूमेटाइड आर्थराइटिस करता क्या है ये? ह्यूमीरा प्रिवेंट इंफ्लामेटरी प्रोसेस, ठीक है, इसको नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा। इसके बाद तुम सीधा ये वाला पॉइंट दे देना, नॉलेज के लिए समझो ये करता क्या है, इंफ्लामेटरी प्रोसेस। अब मेरे ख्याल से उम्मीद करता हूँ इंफ्लामेशन को बहुत अच्छे से समझ गए होगे, लास्ट चैप्टर पे आ गए हो। Humira prevents inflammatory process that lead to joint inflammation, है ना, पेन स्वेलिंग वगैरह जो हो जाती है, ठीक है, ये क्या करता है, प्रिवेंट करता है, इंफ्लेमेशन नहीं होने देगा, दर्द वगैरह नहीं होगा, डैमेज नहीं होने देगा, पेन नहीं होने देगा। It does this by blocking the specific molecule in the body that would otherwise trigger inflammation. हमारी बॉडी में इंफ्लेमेशन कौन ट्रिगर करता है, प्रोस्टाग्लैंडिन वगैरह जो होते हैं, उनको क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा। Humira work like other popular biologics such as Remicade, देखो एक और बायोलॉजिकल नाम आ गया रेमिकेड, ब्रांड नेम आ गया, जिसके अंदर क्या होता है, इनफ्लिक्सीमैब होता है, एंड इनब्रे जिसके अंदर क्या होता है, इटेनरेसेप्ट होता है, that also treat autoimmune disease. ये दो नाम और आ गए, तो ये दो नाम यहाँ से निकाल लोगे। अब ये है क्या चीज, Humira is produced by recombinant DNA technology in mammalian cell expression system. जो हमारा मैमेलियन सेल्स होते हैं, ठीक है, वहाँ से उनका जो एक्सप्रेशन सिस्टम है, वहाँ ज्यादा डिटेल में नहीं जाना। तो ये हमारे ममेलियन सेल से ये प्रोटीन जो कहाँ से निकलती है, हमारी ममेलियन सेल से निकाली जाती है, किसकी हेल्प से, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की हेल्प से, ठीक है। थर्ड है हर्सेप्टिन, ठीक है, ब्रांड नेम आ गया ट्रास, ट्रास्ट्यूजुमैब, नाम थोड़ा सा अजीब है। अप्रूव्ड इन 1998, 1998 में अप्रूव हुआ था। Herceptin was one of the first monoclonal antibody for cancer. Question आ सकता है सबसे पहला बायोलॉजिकल कैंसर के लिए कौन सा अप्रूव हुआ था, देन हर्सेप्टिन, ठीक है, उसके अंदर क्या पाया जाता है, trastuzumab. It use to treat H E R two positive breast cancer, नाम है कैंसर का, ठीक है, and H E R two positive metastatic stomach cancer, दो टाइप के कैंसर, ये भले नाम याद रखना, ये नाम भले मत याद रखना, ब्रेस्ट कैंसर और स्टमक कैंसर को ट्रीट करने के लिए ये यूज होता है। Herceptin works by targeting H E R two positive cancer cells, तो ये लाइन चाहे तो काट देना, याद रहे तो बहुत अच्छी बात है, एच ई आर ई है, ठीक है। कैंसर सेल को टारगेट करता है, limit the process that cause cells to grow and multiply uncontrollably.
कैंसर में क्या होता है, सेल्स अनलिमिटेड ग्रो करते रहते हैं, तो ये क्या कर रहा है, लिमिट कर देता है, कैंसर सेल को टारगेट करेगा, ठीक है, वहाँ जाकर के उनकी जो प्रोसेस है जिसकी वजह से वो ग्रो करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, उसको जाकर के खत्म कर देगा, ठीक है। Hallmark feature of cancer cell, ठीक है ना, हॉलमार्क फीचर मतलब जो ये अनकंट्रोलेबली ग्रो होना है, ये ही तो मेन फीचर। हॉलमार्क मतलब मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कैंसर सेल की, अनकंट्रोल ग्रो, ठीक है ना, इसी को जाकर के ये जो हर्सेप्टिन होता है ये ब्लॉक कर देता है। अब trastuzumab is produced by recombinant DNA technology in mammalian cells, Chinese hamster ovary, ठीक है ना, कल्चर। जो चाइनीज हैमस्टर होता है, ओवरी होता है, उसका कल्चर तैयार किया जाता है। इसको जाके चेक करेंगे, ठीक है ना, कि चाइनीज हैमस्टर क्या होता है, ये एनिमल है, ठीक है, इसको चेक करना, गूगल वहाँ पे टाइप करोगे, उसकी जो ओवरी होती है उसका कल्चर तैयार किया जाता है, उस कल्चर से फिर हम लोग इसको क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट आगे आते हैं अवास्टिन, ठीक है, bevacizumab. Avastin is a monoclonal antibody that FDA approved, FDA द्वारा अप्रूव्ड है to treat many different types of cancer. Again ये कैंसर को ठीक करने के लिए है, इंक्लूडिंग कोलोरेक्टल, कोलोन और रेक्टल वाला कैंसर है, एंड ब्रेन कैंसर, दो टाइप के कैंसर का नाम आ गया, ठीक है, इंडिकेशन हो गया इसको कौन कौन, इसके लिए इंडिकेशन कौन कौन आ गया, अगेन कैंसर है, ब्रेन कैंसर और colorectal cancer. It works by cutting off the blood supply to certain cancer cell that help them grow. Cancer cell के पास जो ब्लड की सप्लाई है जिससे कि उनका खाना पीना होता है, उस ब्लड सप्लाई कट कर देता है, ये खाना पीना मिलेगा नहीं तो मर जाएँगे। तो देखो काम करने का तरीका अलग है। जो ये वाला था ये कैसे काम कर रहा था, उनकी जो प्रोसेस होती है ग्रो करने की, अनकंट्रोल मल्टीप्लाई करना, अनकंट्रोलेबली ग्रो करना, यहाँ पर वो उसको बंद कर रहा है। और इसके केस में क्या कर रहा है, वो ब्लड की सप्लाई काट दे रहा है। क्या कर दे रहा है, ब्लड की सप्लाई काट दे रहा है, ठीक है ना। ब्लड की सप्लाई खत्म हो जाएगी तो ब्लड के सेल्स को खाना पीना कहाँ से मिलता है, खून के द्वारा मिलता है, वो मिलना बंद हो गया। जैसे वो मिलना बंद हो जाएगा तो कैंसर सेल डाई हो जाएँगे, मर जाएँगे। Okay, now Avastin is also used off label. Off label मतलब इसका मेन काम तो कैंसर के लिए है, लेकिन इस, इसका एक और इफेक्ट देखा गया, ये बड़ा चलता है आजकल। एक दवाई बनी किसी और चीज के लिए, वो किसी और चीज में अपना असर दिखाती है तो डॉक्टर उसको उसके लिए इस्तेमाल करने लगते हैं। ऑफ लेवल का मतलब यही होता है। To treat certain eye condition including age related macular degeneration AMD and diabetic eye problem. Diabetes की वजह से कोई आई प्रॉब्लम आ रही है या एज रिलेटेड मैक्यूलर डिजनरेशन है, उनमें भी इसका इफेक्ट ज्यादा देखा गया तो डॉक्टर इसका उसमें भी इस्तेमाल कर रहे हैं। New new leaky blood vessels grow in the retina to worsen these conditions, ठीक है, जो लीकी ब्लड वेसल्स होती है उनको ठीक करने के लिए Avastin helps slow the growth of these blood vessels. ये जो लीकी ब्लड वेसल्स होती है ना, इनकी ग्रो नहीं होने देगा, इनको रोक देता है। Now आ, जो ये अवास्टिन है, ठीक है, वॉज ओरिजिनली डिराइव्ड फ्रॉम, है ना, बेवासी, बेवासिजुमैब, अजीब से नाम है थोड़े से, ओरिजिनली डिराइव्ड फ्रॉम है माउस मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, चूहे से निकाला गया था ये, ठीक है, from mice immunised with 165 residue from recombinant human vascular endothelial growth factor, ठीक है, इसको मत छोड़, छोड़ देना। माउस को हमने पहले क्या कर दिया था, इम्यूनाइज कर दिया था, क्या कर दिया था, इम्यूनाइज कर दिया था, जिससे कि, अ, उसके अंदर के जो है ना कीटाणु वगैरह थे वो खत्म हो गए सारे। एक तरह जैसे हम लोग, अ, किसी कुत्ते को हम लोग इंजेक्शन दे देते हैं रेबीज वगैरह का, तो हम कहते हैं उसे इम्यूनाइज कर दिया। तो ये किससे इम्यूनाइज कर दिया था, ये उसका दे रखा है, जिक्र उसका जरूरत नहीं है, हमको इतना ध्यान रखेंगे। माउस तो पहले कहां से निकाला गया था, माउस की जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी थी, ठीक है, वहां से इसको क्या किया गया था, कलेक्ट किया गया था। बाकी का आगे छोड़ देंगे, उसकी हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये सिर्फ ना, ये चीज नहीं भी लिखेंगे ना सोर्स तो भी चलेगा। सोर्स सिर्फ इसलिए बता रहा हूं कि बायोलॉजिकल का मतलब है कोई लिविंग थिंग से चीज हमने निकाली हुई है या खुद लिविंग थिंग को इस्तेमाल किया हुआ है। बोटॉक्स, बोटॉक्स बहुत सुना होगा, खासकर लड़कियों ने सुना होगा बोटॉक्स के बारे में, ठीक है ना। आ, क्यों लड़कियों ने सुना होगा कि बोटॉक्स एक ट्रीटमेंट है जो कि झुर्रियों को कम करता है, बड़ा फेमस ट्रीटमेंट है, जो झुर्रियाँ वगैरह आती है, जितने भी फेमस सेलिब्रिटीज वगैरह हैं वो ये ट्रीटमेंट लेती हैं, ठीक है। जो झुर्रियाँ वगैरह होती हैं वो उनकी कम हो जाती हैं। तो 50-55 तक एज का आगे आते हैं, 60 की एज तक आते आते उनके चेहरे पे का जो झुर्रियाँ हमें नहीं दिखाई पड़ती हैं वो ये बोटॉक्स ट्रीटमेंट की वजह से है ना। सर्च करना इसके बारे में डिटेल में। तो बोटॉक्स है क्या, आ, ओना बोटुलिनो, बोटुलिनियम टॉक्सिन ए, ठीक है, थोड़ा सा नाम कैसे करोगे, ओना बोट्यूलिन, बोटुलिन्यू, ठीक है, और toxin, bot-, botulinum, onabotulinum toxin A is a biologic produced by bacterial cell Clostridium botulinum, यहीं से इसका नाम पड़ गया, ठीक है, बैक्टीरिया से पाया गया ये। You may already know of Botox as medication used in cosmetics, cosmetics में इसका इस्तेमाल होता है प्रोसीजर में, but it's actually helpful for many other condition, ठीक है। कॉस्मेटिक्स तो लोग करवाते हैं, लेकिन हमें उससे क्या लेना देना, हमारा मेन मुद्दा क्या है, बीमारियों को ठीक करना। तो क्या कौन कौन सी बीमारियां ये ठीक करता है? Botox is a toxin that blocks nerves and muscles from activating, aside from making wrinkles disappear, ठीक है ना। तो जो नर्व्स और मसल्स है ना, उनको क्या करता है, ये ब्लॉक कर रहा है एक तरह से, उनको एक्टिवेट नहीं होने दे रहा है और रिंकल्स को डिसअपियर कर देता है। उसके अलावा ये क्या क्या है, मसल्स स्पास्म को ठीक करता है, नेक स्पास्म, गर्दन पर कोई स्पास्म आता है उसको ठीक करता है, अंडर आर्म स्वेटिंग उसको ठीक करता है, माइग्रेन्स में हेल्प करता है, ओवर एक्टिव ब्लैडर है उसको ठीक करता है, loss of bladder control due to nerve damage, bladder के ऊपर कंट्रोल नहीं रहता, यूरिन पास होती रहती है वहां काम करेगा, आईलिड ट्विचिंग जो आंख फड़फड़ाती है वहां काम करेगा, और क्रॉस डाई। तो ये तमाम चीजें हैं जहां पर ये बोटॉक्स क्या होता है, यूज होते हैं। These are the indications. तो ये पांच मैंने यहां पर तुमको एग्जांपल्स दिए हैं, इनके इंडिकेशन साथ साथ में दिए हैं कि कहां किन किन बीमारियों में इस्तेमाल होते हैं। तो हमको यही बताना था, इंडिकेशंस विद एग्जांपल्स। क्लियर है?
ओके, तो ये अपना छोटू मोटू सा चैप्टर था, लास्ट चैप्टर है ना। तो बेटा करना क्या है, फिर कह रहा हूं पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। और ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कॉल करें। ये अपना ऐप है जहां पे एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए तुम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत से बच्चे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। और सबसे जरूरी चीज, पढ़ना है और रिवाइज करना है, डरना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। प्रॉब्लम आए घुमा दो नंबर इस पे, नंबर नहीं लग रहा है थोड़ी देर बाद लगाएं, स्विच ऑफ है थोड़ी देर बाद लगाएं, डरना बिल्कुल नहीं है, घबराना बिल्कुल नहीं है, आराम से पास होगे, पढ़ लो थोड़ा थोड़ा बस, ठीक है, पढ़ते रहो, ऑल the best.